स्टूडिंट्स वेलकम टू मैं चैनल दिशीज रौशन सरमैक्स चलिए मेडिय स्टूडिंट्स आज से हम स्टेडि स्टार्ट करते हैं इस सेवन एक्जैम्स आरड़ी हो चुके हैं और पहरा चैप्टर कॉडिनेट जोमेट्र कराऊंगा उसके बाद धीरे-धीरे करते करते पूरा सहले बस हम लोग आलरड़ी कंप्रेट करेंगे वैसे तो सभी चैप्टर्स आलरड़ी अप्लोड़ेट है प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर सकते हैं एक एक करके वहाँ पर सभी मिल जाएंगे एक नई टेक्निक से एजी मेधर से कुछ और कराने की कोशिश में लिए है अभी हम सौर्फ करेंगे एक्सरसाइज वन के कुछ क्वेस्टन्स एस सेवन पॉइंट वन दीखिए यहाँ पर क्या दे रखा है फॉर्स्ट पाइंट डिस्टन्स बिट्वीन पेर आफ पॉइंट जिसका डिस्टन्स बिट्वीन आपको फाइंड आट करना है ठी इसके एक्सरसाइज एक ही मिथड़का होगा डिस्टन्स बिट्वीन यह दो पॉइंट्स का यह दोनों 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 पॉइंट्स का आपको देंगे एक 2,3 और 4,1 find out करना है distance between इसके लिए x1, y1, x2, y2 distance between का formula हम ले रहे हैं distance between is equal to x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square आप चाहे तो इसको x1 minus x2 भी लिख सकते हैं कोई problem नहीं होगा अब just आपको substitute करना है a,b is equal to x2,4 x1 minus 2 square y2 minus y1,1 minus 3 square a,y2 minus 1 यहाँ पर आपको लेना है 4 minus 2 हो जाएगा 2 1 minus 3 हो जाएगा minus 2 square is equal to 2,2 हो जाएगा 4 यह 2,2 हो जाएगा 4 minus into minus plus यह दोनों को आइट करने पर आ जाएगा 8,8 को आप चाहे तो 4 into 2 लिख सकते हैं इसको 2 root 2 लिख सकते हैं या इसका square root नहीं आता यहाँ पर भी आप 8 units भी आप लिख सकते हैं इस तरह ही दिख सकते हैं कोई दिखर नहीं होगे आपको पूरे marks आपको मिल जाएगे यहाँ पर दिखे सेकंड बिट एक वाले को A लेलेंगे दूसरा वाले को B लेलेंगे एक minus 5 कामा 7 एक minus 1 कामा 3 x1, y1, x2, y2 as it is formula distance between is equal to under root x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square यही formula हम लेलेंगे अब इसके यंदर आपको substitute करना है A, B is equal to under root x2 minus x1 minus 1 formula का minus और यहाँ का minus 5 square y2 minus y1 3 minus 7 square इस तरह आपको लेना है is equal to under root minus 1 minus minus plus 5 square यह दोनों को minus करेंगे 4 square is equal to minus करेंगे 4 square आजाएगा यह 4 into 4 minus 4 square as it is लिखने इसको next step में हम multiply करेंगे 4 for the 16 4 for the 16 यह दोनों को आट कीजिए 32 आजाएगा 32 इसका square root नहीं हैगा 32 units आप इस तरह दिख सकते हम next यह देखें minus 2 कामा 3 यह ले लेंगे दूसरे को लेंगे B यह minus 2 कामा minus 3 यह 3 कामा 2 यहाँ पावर x1 y1 x2 y2 formula distance between is equal to under root x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square यह formula हम लेंगे अब सब्स्चूट की जाइस के दर a,b is equal to under root x2 3 minus और minus plus 2 हो जाएगा 3 plus 2 3 plus 2 whole square plus y2 minus 1 2 minus into minus plus 3 square 3 plus 2 हो जाएगा 5 square 2 plus 3 हो जाएगा 5 square 55 हो जाएगा 25 a 55 हो जाएगा 25 यह दोनों को आइट करें की क्या हो जाएगा 50 e square root नहीं आएगा 50 units आप लिख सकते हैं इसका answer e,b काईटी जाएगे a वाल पॉंट एक b वाल पॉंट a,b दूसरा minus a, minus b x1,y1 x2,y2 formula distance between is equal to under root x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square यह formula से आप substitute करना है इसके रिखना चलिए,substitute कीजिए a,b is equal to under root x2 minus a x1 formula का minus a square यहां का minus a यहां का square plus y2 minus b a minus b square यह दोनों को आइट करेंगे minus 2a हो जाएगा square यह दोनों को आइट करेंगे minus 2b हो जाएगा square 2 to the minus plus 4a square हो जाएगा 2 to the 4b square हो जाएगा 4 को common लेंगे हम तो क्या बज़ जाएगा यह a square यह b square क्योंकि 4 into a square 4a square 4b square 4 का square root 2 आजाएगा root e a square plus b square इस तरह आप first bit कर सकते हैं second video देखे point the distance between the points यह दोनों का distance between between आपको point out करना है question number second एक a वाला point है एक b वाला point है एक 0,0 दूसरा है 36,15 इसका distance between आपको find out करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर लेंगे देखे distance between का फॉर्मड अंडर रूट x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square x1 y1 x2 y2 substitute करेंगे a b is equal to x2 36 minus 0 square y2 minus y1 15 minus 0 square यह minus करने पर 36 हो जाएगा square यह minus करने पर 15 हो जाएगा square 36,36 जा 2,96 15,15 जा 225 यह दोन को आट की जा करेंगे 15,21 15,21 का LCM निकालना है आपको 35 हो 15 37 हो 21 31 हो 3 36 हो 39 हो 13,13 हो 13,1 हो यह pairs बनना 3 यह 13 तो देरफोर 13 इंटो 3 यह multiply करेंगे 39 इस तरह इसका अंसर आजाएगा यहाँ पर देखिए verify whether the points 1,5 2,3 minus 2,1 are collinear or not यह collinear है यह नहीं है बहुत important question third question very important question है देखिए A B C तीन points यहाँ पर given है A B C A वाला point है 1,5 B वाला point है 2,3 C वाला point है minus 2 कामा minus 1 यह formula सबसे पहले आपको collinear का definition याद रहना है अगर आप area of triangle में लेते हैं तो जिसका answer 0 होना है अगर आप distance between में लेते हैं तो यहाँ पर collinear collinear का क्या होगा A B plus B C is equal to A C यह collinear का definition है अब चेक करना है इसको collinear है या नहीं सबसे पहले हम distance between के formula से सभी solve करेंगे distance between is equal to x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square A B अगर पहले हम ले रहे x1, y1 x2, y2 substitute कीजी 2 minus 1 square y2 minus 1 3 minus 5 square 2 minus 1 1 square 3 minus 5 minus 2 square यह 1, 1 2, 2 4 यह दोनों को add करने पर क्या हो जाएगा 5 यह हो गया A B का ठीक है अब उसी तरह next हम लेंगे B C B C is equal to under root x1 यह y1 x2, y2 minus 2, minus 2 square minus 2, formula का minus 2 square फिर यहां पर minus 1, minus 3 square minus 1, minus 3 square यह दोनों को add करेंगे 4 square 4 square यह दोनों को add करेंगे minus 4 square 4 4s are 16 4 4s are 16 यह दोनों को add करने पर हो जाएगा 32 यह हो गया B C का B C is equal to 32 2 अब अब नेक्स्ट लास्ट हम करेंगे A C यहां पर लिखेंगे A C is equal to under root 1 by 1, x2 by 2 minus 2 minus 1 square plus minus 1 minus formula का 5 square यह यह दोनों को add कीजिए minus 3 square यह दोनों को add करेंगे minus 6 square 3 3 the 9 6 6 the 36 यह दोनों को add करेंगे क्या हो जाएगा 45 यह हो जाएगा A C therefore यहां पर A B plus B C is equal to A C A B का अंसर है root 5 B C का अंसर है root 32 is equal to A C क्या है root 45 यह दोनों को add करने पर यह दोनों अगर add भी करेंगे 37 हो जाएगा 45 यह दोनों equal नहीं है therefore it is not collinear point इस तरह आप इसको लिख सेबते हैं दिखें check whether 5 minus 2 6 4 7 minus 2 or the vertices of isosless triangle isosless triangle का क्या होगा यहाँ पर मैं आपको बतलाओंगा यहाँ पर लिखेंगे हैं सबसे पहले number 4 यह isosless triangle इस तरह आप एक triangle ड्राइंगल ड्राओ करना है A, B, C इनी सूर्ट साइट्स इक्वाल आना है इसके इंदर इनी टू साइट्स आर इक्वाल इक्वाल अई-सोसलेस में कोई भी दोनों साइट्स इक्वाल आना है जबके points दे रखाया हैं 5 कामा माइनस 2 6 कामा 4 7 कामा माइनस 2 यह दे राया अब इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा पहले A, B find out करना पड़ेगा उसके बाद B, C find out करना पड़ेगा उसके बाद A, C फार्मड़ वही फार्मड़ दे नहीं है distance between under root x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square यही फार्मड़ में आपको लेना है अगर आप A, B कर रहे हैं तो A, B is equal to under root x1, y1, x2, y2 6 minus 5 square y2 minus y1, 4 minus into minus plus 2 square 6 minus 5 हो जाएगा, 1 square 4 plus 2 हो जाएगा, 6 square यह 1, 1 जा, 1 plus 6, 6 जा, 36 यह दोनों को आट करेंगे यह 37 हो जाएगा, यह A, B, अब उसी तरह आप 20 ही ले लेंगे 20 ही अगर आप कर रहें तो x1, y1, x2, y2 7 minus 6 square plus y2 minus y1 minus 2 minus 6 square minus 4 square, sorry यह दोनों को minus कीजे 1 square, यह दोनों को आट कीजे 6 square क्या होगा, 1, 1 जा, 1 6, 6 जा, 36 यह दोनों को आट करेंगे, 37 7 लास्ट है, A, C A, C is equal to under root A, C, 7 minus x1, y1, x2, y2 ले सकते हैं 7 minus 5 square y2 minus y1 minus 2 minus plus square minus 2 plus 2 square हो जाएगा क्योंकि minus 2 formula का minus 2 minus plus 2 हो जाएगा अब यह दोनों को minus करेंगे 2 square यह दोनों को minus करेंगे 0 square क्या हो जाएगा, 2 to the 4 plus A, 0 is equal to 4, इसका square root हो जाएगा 2 इस तरह आप इसको solve कर सकते हैं तो यह दोनों points यहाँ पर equal है तो इसलिए it is यहाँ पर लिख सकते हैं इस isosless triangle यहाँ पर isosless triangle उमीद करता हूँ का आपके अच्छा लगा होगा बेस्ट अफलक आप वाल्ग तोन्स